हाय गाइस आप सब कैसे हो? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। सो गाइस चलिए शुरू करते हैं आज का ब्लॉग। सो गाइस सुबह सुबह थोड़ा बहुत मतलब लेट से उठे हैं ना, जैसे छुट्टी का दिन रहता है तो थोड़ा लेट लेट ही मतलब उठते हैं सुबह। ऐसे तो सोते सोते साढ़े बारह एक बज जाता है। तो गाइस फ़िलहाल सुबह सुबह देखिए मैं छत पे आ गई हूँ और थोड़ा बहुत कल का कपड़ा गीला था उसको सुखाने के लिए। तो गाइस देखिए मिर्च का जो छोटा सा जो प्लांट है ना, उसमें बहुत सारा मिर्च हुआ है। तो चलिए आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। सो गाइस देखिए कल का कुछ कपड़ा गीला था, इसीलिए रस्सी में डाल दिया सुखाने के लिए। और इस बार ना मोटा वाला जो मिर्च होता है वही इसी का ही प्लांट है, ये वाला। और फिर हस्बैंड जब ज़िंदा थे उस टाइम तो बहुत टाइप का प्लांट वगैरह था, तो अभी तो फ़िलहाल कुछ नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत जो भी होता है ना, हनुमान आके पूरा बर्बाद कर देता है। तो उसको खिला भी रहे पिला भी रहे, लेकिन फिर भी ये हनुमान एकदम मतलब पेड़ को पूरा एकदम ही ख़राब कर देता है, बहुत ही बदतमीज़ी करता है और बहुत ही मतलब परेशान करता है। कुछ भी लगाने की मतलब वो नहीं है। और एक तो प्लांट से हम लोगों को बहुत ज़्यादा प्यार है, लेकिन क्या करें। तो गाइस यहाँ पे देखिए थोड़ा सा बैंगन का थोड़ा छोटा छोटा प्लांट हुआ है और वो जो दूसरा वाला ये देखिए ये नॉर्मल वाला मिर्च का प्लांट है और इसमें देखिए कितना सारा टमाटर था, इसको पूरा एकदम उजड़ दिया। और फिर एक छोटा सा देखिए देखिए यहाँ पे ब्रिंजल का वो जो बैंगन, हाँ बैंगन का प्लांट है, इसमें छोटा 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 दो बैंगन हुआ है। सो गाइस यही बात है। और गाइस आज आप लोगों के साथ एक बहुत बड़ी चीज़ मैं शेयर करूँगी। और फिर मम्मी सुबह सुबह गई थी मार्केट, तो मार्केट से लाई है। देखिए यहाँ पे है वो प्याज कली और मेथी साग और एक बैंगन, और यहाँ पे बैंगन लाई है। और यहाँ पे थोड़ा सा ये जो प्रॉन कहते हैं ना, मतलब प्रॉन लाए है, तो ये आज पहली बार बनाऊंगी ये प्रॉन के साथ ना प्याज कली और ये मेथी साग बनाऊंगी बैंगन के साथ। सो गाइस पूरा वीडियो देखिए और बहुत बड़ी चीज़ एक शेयर करूंगी। और यहाँ पे देखिए बेटे का खिचड़ी भी बना लिया और सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में कल का आलू का सब्जी था और थोड़ा दो चार रोटी बना लेंगे, बस ब्रेकफास्ट एकदम हो जाएगा। और बेटा यहाँ पे पढ़ाई कर रहा है, बेटे का एग्ज़ाम एक तारीख से स्टार्ट होने को है, तो इसीलिए यहाँ पे एक मतलब दूसरे घर में पढ़ाई कर रहा है।
By these words Stephen mean that his theory about nine mile beyond means having.
वो उस घर में तो बहुत मतलब बात कर रहे हैं ना खाना बनाते बनाते। और फ़िलहाल देखिए अभी ठंड को भगा के काम करने का टाइम आ चुका है। और फ़िलहाल देखिए मैं बना मतलब झाड़ू लगा रही हूँ, झाड़ू आज थोड़ा सा लेट से लगाया और फिर पोछा भी लगा लूँगी, उसके बाद बनाऊँगी खाना। सो गाइस ब्रेकफास्ट करके ही झाड़ू वाड़ू लगाया क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड था, इसीलिए सुबह नहीं कर पाई। सो गाइस आप लोगों को तो मैंने बोला था कि कलमा पढ़ के मैं इस्लाम को मतलब अपनाया है। सो गाइस थोड़ा बहुत झलक आप लोगों के साथ आज शेयर करूंगी क्योंकि पूरा वीडियो मैं नहीं दे सकती कि और पता नहीं देना सही है या गलत है, क्योंकि हर किसी को अच्छा नहीं भी लग सकता है। तो गाइस इसीलिए थोड़ा बहुत जैसे मैंने कलमा पढ़ा है वही थोड़ा बहुत चीज़ आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी। और फिर अच्छा दिन है, अच्छा बातें हैं और अच्छी कुछ शेयर करूंगी तो अच्छा कुछ मीठा भी बनाऊंगी आज। सो यही बात है गाइस, ज़िंदगी मतलब ज़िंदगी जीने का जो असल मतलब है ना वो सीख लिया। कोई कोई ना बोलते हैं कि व्यू के लिए नहीं गाइस, व्यू के लिए कोई इतना बड़ा स्टेप नहीं लेता कि अपना मज़हब ही चेंज कर ले। मज़हब चेंज करने के लिए जिगर होना ज़रूरी है, जो दिल होना, ये दिल अगर किसी का मजबूत हो, और अल्लाह हर किसी को दिल मजबूत वाला दिल नहीं देता, अल्लाह ताला चुन चुन के देते हैं। अल्लाह ताला हर किसी को नहीं मिलता, अल्लाह ताला चुन चुन के मिलते हैं। तो हर कोई अगर अल्लाह अल्लाह को पाले तो तो अल्लाह क्या ऐसी चीज़ है कि हर कोई अल्लाह को पाले। अल्लाह को पाने के लिए बहुत ही शिद्दत से, बहुत ही दिल से, वो जो कहते हैं ना हिंदी में तपस्या, तपस्या करना पड़ता है। सो गाइस मैंने पाया है और ये जो पाने वाला फीलिंग्स है ना, ये मुंह से भी बयान नहीं कर पाऊँगी ऐसा है। सो गाइस अगर वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कमेंट शेयर भी कर दीजिए। और यहाँ पे देखिए मैंने प्याज में प्याज कली डाल दिया और इसी के साथ आज मैं प्रॉन बनाऊँगी और मेथी साग फ्राई भी कर लूँगी। सो गाइस यही बात है कि मतलब लोगों का तो बहुत, लोगों का बहुत टाइप का बोलना है, लेकिन ज़िंदगी जब परमानेंट नहीं है, ज़िंदगी का मतलब ही किसी को नहीं पता। कोई कोई जैसे मुस्लिम घर में भी पैदा होता है, लेकिन उन लोगों को भी नहीं पता कि ज़िंदगी जीने का असल मायने कौन है, कैसा है, मतलब कैसी है। उनको बहुत लोग तो मानते हैं, बहुत कुछ करते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग होते हैं ना जैसे इसके उसके पीछे पीछे भागते हैं। तो गाइस मैंने तो पहचान लिया, मैंने जान लिया, मैंने और पूरी जो मतलब जो मज़हब चेंज करने के बाद जो जैसा मेरा ज़िंदगी जाएगा, ये सब कुछ आप लोगों के साथ मैं एवरीडे शेयर करूँगी, क्योंकि ज़िंदगी तो बदल, ज़िंदगी में बदलाव आता ही है। ऐसे जैसे कोई हिंदू इंसान, मैं तो अकेली नहीं, मेरे पूरा परिवार जब अपना मज़हब चेंज करते ना तब बदलाव देखिए गाइस बहुत सारा आता है। और हाँ बहुत अच्छा भी होता है और इन लोगों के साथ बहुत मतलब लोग बदतमीज़ी भी करते हैं, बुरा सलूक भी करते हैं। तो जो कुछ भी हो आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी, क्योंकि ये जो ज़िंदगी है ना ये परमानेंट वाली नहीं है। इस ज़िंदगी का मायने मैंने पहचान लिया और मुझे अल्लाह मिल गया। अल्लाह ताला जब मिल गया है ना तब मुझे कोई चीज़ की परेशानी नहीं है, ना मुझे किसी का कुछ चाहिए, ना मुझे किसी का साथ चाहिए, ना मुझे किसी का प्यार चाहिए, ना मुझे किसी का कुछ नहीं चाहिए। तो जैसे कठिन रास्ते में थोड़ा बहुत कठिनाई तो होगा ही गाइस, तो कठिनाई का सामना करके ही तो जो इंसान पहुंचता है ना तो उसको ही कहते हैं क्या मतलब जो सोल्जर कहते हैं ना वही। तो मुझे कठिनाई का सामना करना पड़ेगा और फिर मैं जाऊंगी एकदम मैं अल्लाह को पाऊँगी। सो अल्लाह को पाने के लिए अगर सीधा रास्ता हो ना तो वो तो एकदम नॉर्मली हो जाएगा। तो थोड़ा अगर मेहनत नहीं करेंगे तो कैसा हो, कैसे होगा। तो यही बात है, ज़िंदगी बहुत ही टफ होने वाला है और ये पूरी ज़िंदगी आप लोगों के साथ जितना मतलब जाए, जब जब तक मैं यूट्यूब में हूँ, ज़िंदा रहूँगी, तब तक मैं ऑब्वियसली आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। सो गाइस मेरा पूरा वीडियो आप लोग देखिए, आप लोगों को अच्छा लगेगा और मैं आप लोगों को दिखाऊँगी। मैं कलमा पढ़ के मैंने इस्लाम को अपनाया है तो कोई व्यू के लिए लिए गाइस इतना सा, इतना बड़ा स्टेप नहीं लेता। व्यू के लिए गाइस ऐसा स्टेप लेता है, कोई अपना मज़हब चेंज करता है। मज़हब चेंज करने के लिए जिगर की ज़रूरत है और अल्लाह से प्यार की ज़रूरत है। सो गाइस देखिए।
ইলাহা জোরে বলুন। ইল্লাল্লাহু মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু ওয়ালাইকুম আসসালাম।
सो गाइस वीडियो थोड़ा सा छोटा हो गया था तो आप लोग थोड़ा समझ लीजिए कि यहाँ पे देखिए गाइस अच्छा कुछ बातें शेयर कर रही हूँ, इसीलिए अच्छा शुभ काम में थोड़ा मीठा बनता है तो घर पे ही मैंने बना लिया खीर।
সেন্টার।
सो गाइस देखिए कितना बढ़िया मैंने खीर बनाया। तो खीर मतलब शुभ काम में कुछ मीठा खाने में हर किसी को अच्छा लगता है और मीठा कुछ अच्छा बातें शेयर कर रही हूँ, इसीलिए मीठा खीर भी आप लोगों से शेयर कर रही हूँ। सो गाइस ज़िंदगी का असल मतलब है ये और मुझे मतलब पता चल गया। किसी को बुरा लगे, किसी को अच्छा लगे, वो अपना अपना ओपिनियन है। मेरा तो बहुत ही बढ़िया मतलब वो है। सो गाइस आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करती हूँ। मिलते फिर अगले ब्लॉग में।